हाय गाइज़, आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने प्रीति स्पेशल recipe में। तो गाइज़, आज हम बनाएँगे बहुत ही आसान तरीके से aloo kari, जो सभी को पसंद आए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये हमने आलू लिया है, आलू को हमने छील कर साफ से धुल लिया है। तो ये जो कांटा वाला चम्मच है, इसी से हम सारे आलू को गोद लेंगे। तो आलू को हमने गोद लिया है, आप देख सकते हैं मुलायम हो गया है, इसमें से पानी भी निकल रहा है। इसी तरह हम सारे आलू को गोद लेंगे। और ये हमने लिया है लहसुन, हरी मिर्च, अदरक का टुकड़ा, दो प्याज, इसको हम पीस लेंगे। और ये हमने लिया है चार लाल टमाटर, तो इसको हम कद्दूकस कर लेंगे। तो हमने टमाटर को कद्दूकस कर लिया है और ये हमने हरी मटर लिया है। और ये लहसुन प्याज को हमने पीस लिया है, इसको हमने ज़्यादा महीन नहीं किया है। अब हम एक कटोरी में एक चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच धनिया पाउडर और साथ में लेंगे एवरेस्ट मसाला, इसको हम पानी में भिगो देंगे। और जब तक हम अपनी सब्जी को भूनेंगे तब तक हमारा मसाला फूलकर तैयार हो जाएगा, क्योंकि ये सूखा रहता है तो इसको हम भिगो देंगे। और अब हम गैस को ऑन कर लेंगे और इसमें हम कढ़ाई चढ़ाएंगे गरम होने के लिए। तो हमारी कढ़ाई गरम हो चुकी है, अब इसमें हम तेल डाल देंगे। तो हम सरसों का तेल डालेंगे। हमारा तेल गरम हो चुका है और इसमें हम आलू डाल देंगे। हम आलू को हल्का सा सुनहरा भून लेंगे। गैस को हम लो फ्लेम में कर देंगे और इसको हम दो से तीन मिनट तक हल्की आंच में हम इसको भूनेंगे। हमारे आलू अच्छे से भून चुके हैं, अब हम इसको निकाल लेंगे। हमारा आलू हल्का सा कढ़ाई में लग गया है क्योंकि हम ज़्यादा तेल नहीं डाले थे। तब हम इसी कढ़ाई में तेल डालेंगे और इसमें हम जीरा डाल देंगे। तो हमारा जीरा चटकने लगा है और अब हम इसमें प्याज डाल देंगे। तो अब हम प्याज को अच्छे से भून कर पका लेंगे। आप देख सकते हैं हम ज़्यादा तेल नहीं डाले हैं, क्योंकि जब हम आलू तले थे तब भी हम कम तेल डाले थे, इसीलिए हमारी बार बार प्याज कढ़ाई में लग रही है। हमारे यहाँ कम से कम तेल का प्रयोग किया जाता है, आप हमसे ज़्यादा थोड़ा सा डाल सकते हैं।
तो हमारी प्याज पक चुकी है क्योंकि तेल छोड़ रही है। अब हम इसमें मसाला डाल देंगे और मसाला को हम गैस को लो फ्लेम में कर देंगे। एक मिनट तक इसको हम धीमी आंच में पकाएँगे। तो इसी तरह चलाकर हम अपने मसाले को पका लेंगे। तो हमारा मसाला पक चुका है। अब इसमें हम मटर डाल देंगे। हम इस मटर को अच्छे से मसाले में मिक्स करके इसको हम भून लेंगे। तो हमारा मटर अच्छे से भून चुका है। तो अब इसमें हम टमाटर डाल देंगे और इसको हम अच्छे से मिक्स करके इसको भी हम पका लेंगे। हमारा टमाटर पक चुका है। अब इसमें हम आलू डाल देंगे। अब हमने सारे आलू को डाल दिया है। इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो हमारा मटर, आलू और मसाला अच्छे से मिक्स हो गया है। इसमें अब हम पानी डाल देंगे। हमने दो गिलास तक इसमें पानी डाल दिया है। आप अपने अनुसार डाल सकते हैं। जिस तरह की आपको तरी बनाना है, जैसे कि पतली या गड्ढी, उसी हिसाब से आप पानी डाल सकते हैं। अब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और इसको हम ढक देंगे। गैस को हम मीडियम फ्लेम में कर देंगे और इसको हम चार से पाँच मिनट तक लगातार पकने देंगे और इसको हम बीच में एक से दो बार चला भी देंगे। चार से पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हम चेक करते हैं कि हमारी recipe तैयार हुई कि नहीं। हमने aloo kari कढ़ाई में बनाया है तो आप इसे कुकर में भी बना सकते हैं। कुकर में जल्दी पक जाएगा। हमारी recipe बनकर तैयार हो गई है और हमारे पास धनिया की पत्ती नहीं थी, हमने पहले नहीं ध्यान दिया, तो अगर आपके पास हो तो आप डाल सकते हैं। इस recipe को आप चावल, पराठा किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं। तो प्लीज़ अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि मेरा वीडियो आपको कैसा लगा। तो अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।